नमस्ते, Cook With Neelam चैनल में आपका स्वागत है। आज हम momos chutney बनाएँगे, तो आइए इसकी सामग्री देख लेते हैं। छः साबुत लाल मिर्च, दो टमाटर, सोया सॉस, नमक स्वादानुसार, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच महीन कटा अदरक, आधा चम्मच महीन कटा लहसुन, वन फोर्थ चम्मच विनेगर, आधा चम्मच चीनी। लाल मिर्च को तोड़कर इनके बीज निकाल देंगे। हमने लाल मिर्च से बीज निकाल दिए हैं। अब इनको पंद्रह मिनट पानी में भिगो देंगे। पंद्रह मिनट बाद हम इनका पानी निकाल देंगे। टमाटर के ऊपर हम हल्का सा कट लगा देंगे। गैस पर पानी रखेंगे, इसमें लाल मिर्च डालेंगे और टमाटर डालेंगे और उबलने रख देंगे। टमाटर उबल गए हैं, इनकी स्किन अलग हो गई है। अब गैस बंद कर देंगे और इनको पानी से निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। ठंडा होने पर इन्हें मिक्सी में पीस लेंगे। हमने टमाटर मिर्च को पीस लिया है। पैन में एक टेबल स्पून ऑयल गरम करेंगे और लहसुन डालकर भूनेंगे। अदरक डालेंगे और दोनों चीज़ों को अच्छी तरह भून लेंगे। अब टमाटर और लाल मिर्च का पेस्ट डालेंगे। और इसे उबलने देंगे। नमक डालेंगे, काली मिर्च पाउडर डालेंगे, मिक्स करेंगे। वन फोर्थ चम्मच सोया सॉस डालेंगे, वन फोर्थ चम्मच विनेगर डालेंगे और आधा चम्मच चीनी डालकर सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाते हुए उबालेंगे। अब गैस बंद कर देंगे। हमारी momos chutney तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए।